Hello students, Sahitya Adhyayan YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर सेकंड सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा क्या है? So that any positive odd integer is of the form six q plus one और 6q plus 3 और 6q plus 5 where q is some integer. हमें शो करना है कि जो हमारा पॉजिटिव odd integer होता है वो six q plus one, six q plus three, six q plus five के फॉर्म में होता है। और q यहाँ पर हमारा क्या है? Q हमारा यहाँ पर कोई इंटीजर है। सो, हमने क्या लिखा है? Let a be the positive odd integer. हम लेट कर लेंगे कि वो पॉजिटिव इंटीजर हमारा a है और b की वैल्यू को हम सिक्स लेट कर लेंगे और क्वेश्चन को हम q मान लेंगे और रिमाइंडर को हम r मान लेंगे। तो इस क्वेश्चन को हम यूक्लिड डिवीजन लेमा से सॉल्व करेंगे। तो यूक्लिड डिवीजन लेमा हमारा क्या होता है? तो यूक्लिड डिवीजन लेमा हमारा होता है a equal b q plus r. Q यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है और आर हमारा यहाँ पर रिमाइंडर है। सो, जो हमारी ये यूक्लिड डिवीजन लेमा की ये जो स्टेटमेंट है इसमें हम आगे वैल्यू पुट करेंगे और पता करेंगे कि हमारा जो भी पॉजिटिव odd integer होता है वो इसके फॉर्म में होता है कि नहीं होता है। और r की वैल्यू जो हमारी यहाँ पर होती है, हमने इंट्रोडक्शन में भी पढ़ा है कि रिमाइंडर हमारा क्या होता है, जीरो के इक्वल होता है, जीरो से बड़ा होता है और b से छोटा होता है। तो यहाँ पर जो भी हमारा रिमाइंडर होगा वो सिक्स से छोटा होगा और जीरो से बड़ा होगा। तो हम पहले रिमाइंडर की वैल्यू लेट कर लेते हैं। तो हमारा रिमाइंडर क्या क्या हो जाएगा, zero, one, two, three, four, five. अब जो भी हमारी हमने रिमाइंडर की वैल्यू लेट की है उसे इस इक्वेशन में पुट करते जाएंगे और देखेंगे कि हमारा जो भी पॉजिटिव odd integer होता है वो इसके फॉर्म में होता है कि नहीं होता है। सो, पहले केस में जब रिमाइंडर हमारा जीरो होगा तब ए की वैल्यू हमारी क्या आएगी, so a equal six into में q प्लस जीरो। यहाँ पर b की वैल्यू हमारी सिक्स है, q हमारा कोई इंटीजर हो जाएगा और r की वैल्यू यहाँ पर हमारी जीरो है। तो इसे हम a equal six q plus zero, तो इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं सिक्स क्यू। अब q यहाँ पर हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि ये कोई इंटीजर है, तो सिक्स में हम किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे, किसी भी इंटीजर का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो किस फॉर्म में आएगा। मान लेते हैं q की वैल्यू हमारी यहाँ पर वन है, तो सिक्स में हम वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें सिक्स मिलेगा, सिक्स में हम टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें ट्वेल्व मिलेगा। तो जो भी हमें आंसर मिल रहा है वो किस फॉर्म में मिल रहा है, सिक्स हमारा, ट्वेल्व हमारा, ये हमारा इवन नंबर है। तो यहाँ पर जब हमारे रिमाइंडर की वैल्यू जीरो होगी तब हमें एक इवन नंबर मिलेगा।
केस सेकंड देखेंगे, जब रिमाइंडर हमारा वन होगा तब ए की वैल्यू हमें क्या मिलेगी? तो a equal six q plus one और q यहाँ पर हमारा कोई इंटीजर है तो जब हम यहाँ पर q की वैल्यू वन पुट करेंगे तो हमें a की वैल्यू क्या मिलेगी? सिक्स इंटू में वन प्लस वन, मतलब हमें यहाँ पर सेवन मिलेगी। मतलब जब हमारा रिमाइंडर आर वन होगा तब a की वैल्यू हमें ओड मिलेगी। केस थर्ड देखेंगे, जब r की वैल्यू हमारी थ्री होगी तो 6q plus three और q की जगह पर जब हम वन पुट करेंगे तो सिक्स इंटू में वन प्लस थ्री, तो a की वैल्यू हमें नाइन मिली है। नाइन हमारा ओड नंबर है। यहीं जब हम r की वैल्यू फोर पुट करेंगे तो a इक्वल में 6q plus four. अब यहाँ पर q की हम कोई भी वैल्यू पुट करेंगे a की वैल्यू हमें इवन ही मिलेगी। और जब r की वैल्यू हमारी फाइव होगी तब a की वैल्यू हमारी क्या आएगी? 6q प्लस में फाइव। यहाँ पर q की जगह पे हम कोई भी वैल्यू पुट करेंगे one two three four five, हमें a की वैल्यू ओड ही मिलेगी। तो केस फर्स्ट में हमें इवन नंबर मिला, केस सेकंड में हमें ओड नंबर मिला, केस थर्ड में भी हमें ओड नंबर मिला और केस फोर्थ में हमें इवन नंबर मिला और केस फाइव में भी हमें ओड नंबर मिला। तो ऑड नंबर हमें किस किस वैल्यू पर मिल रहा है? जब a की वैल्यू हमारी 6q प्लस वन होगी तब ऑड मिलेगा, जब a की वैल्यू हमारी 6q प्लस थ्री होगी तब ऑड मिलेगा और a की वैल्यू जब हमारी 6q प्लस फाइव होगी तब हमें ऑड नंबर मिलेगा। इन तीनों a की वैल्यूज पर हमें ऑड नंबर मिल रहा है। क्वेश्चन में हमें क्या बोला है कि हमें शो करना है कि कोई भी ऑड पॉजिटिव इंटीजर जो होगा वो 6q प्लस वन के फॉर्म में होगा, 6q प्लस थ्री के फॉर्म में होगा और 6q प्लस फाइव के फॉर्म में होगा। तो ये हमारा प्रूफ हो गया। सो हम केस सेकंड, केस थर्ड और केस फिफ्थ से कह सकते हैं कि जो भी हमारा ओड पॉजिटिव इंटीजर होगा वो 6q plus one, 6q plus three और 6q प्लस फाइव के फॉर्म में होता है। अगर हमें यहाँ पर क्वेश्चन में इवन पॉजिटिव इंटीजर को प्रूफ करने को बोला होता तो हम यहाँ पर केस वन ले लेते, केस सेकंड ले लेते और केस फोर्थ ले लेते, तो यहाँ पर हमारी ए की वैल्यू इवन आ जाती।